बाल स्वाध्यायशाला के सभी बच्चों को सादर जय जिनेन्द्र, जय जिनेश्वर देव की आप सबका स्वागत है। हम इस बाल स्वाध्यायशाला में नए नए विषयों को आपके सामने रखेंगे। जैन भूगोल जो बेसिक सिद्धांत हैं हमारे, उनको सिखाया जाएगा। आगे आगे अगर ये कंटिन्यू रहा तो उसके मीनिंग्स भी कराएँगे, पर अभी जैन भूगोल में जो बेसिक्स चीज़ें होती हैं वो आप सबने कंठस्थ करनी है। कुछ टॉपिक्स भी बीच में लिए जाएँगे। आज का सबसे पहला जो हमारा विषय रहेगा वह है महामंगलकारी नमस्कार महामंत्र। हमें सबको नवकार मंत्र जन्म से ही याद करा दिया जाता है। एक दो दो ढाई साल का जैसे हम बोलना शुरू होते हैं तो नवकार मंत्र हमें कंठस्थ होता है। हमें अब उसके बारे में जो अगर किसी को नहीं पता या जो बातें इसमें कही जा रही हैं कुछ नहीं लगती हैं तो उसे याद ज़रूर रखिएगा। सबसे पहले हम देखेंगे कि जो नवकार मंत्र है उन्हें शास्त्रों में किन किन और नामों से जाना जाता है। सबसे पहले शास्त्रों में नवकार मंत्र का नाम आता है पंच परमेष्टि नमस्कार मंत्र। दूसरा नाम आता है नमस्कार मंत्र। तीसरा नाम आता है पंचमंगल। चौथा नाम आता है पंचमंगल महाश्रुत स्कंध। पुनः दोहराऊंगी, आप याद रखिएगा, पंच परमेष्टि नमस्कार मंत्र, नमस्कार मंत्र, पंचमंगल, पंचमंगल महाश्रुत स्कंध। इन चारों नामों में जो सबसे पहला नाम है पंच परमेष्टि नमस्कार मंत्र, उसका मैं छोटा सा अर्थ मोटा मोटा आपको समझाऊंगी। पंच मतलब पांच, पंच जो शब्द है वह संस्कृत का, संस्कृत की गिनती जब पढ़ते हैं तो उसमें पंच का अर्थ होता है पांच। जो परमेष्टि शब्द है उसमें दो शब्द हैं, परमे और स्टिन। परमे मतलब परम पद में, ऊंचे स्थान में, जिनसे ऊंचा कोई है ही नहीं, ऐसे ऊंचे स्थान में स्टी मतलब जो रहे हुए हैं, जो विराजमान हैं, ऐसे पांच, ऐसे पांच लोग, ऐसे पांच महान आत्माएं जो बहुत ऊंचे स्थान में रही हुई हैं, उन्हें क्या कहते हैं? परमेष्टि कहते हैं। और वो कितनी हैं? पांच हैं। कौन कौन सी हैं ये हम सब जानते हैं। अरिहंत भगवन, सिद्ध भगवन, आचार्य महाराज जी, उपाध्याय जी एवं साधु जी। इन पांचों पदों को, इन पांचों महान आत्माओं को हम पंच परमेष्ठी नमस्कार मंत्र में क्या करते हैं? नमस्कार करते हैं, इनको वंदन करते हैं। पंच परमेष्ठी में देव कितने हैं और गुरु कितने हैं? इस प्रश्न का उत्तर ये है कि अरिहंत भगवान और सिद्ध भगवान दो देव हैं। देव शास्त्रीय भाषा में देव भगवान एक ही अर्थ होता है। ये नहीं मानना कि देवी देवता ही भगवान और देव में क्या फ़र्क हुआ। फिर देव जो हैं शास्त्रीय भाषा में जो भगवान हैं उनको ही देव कहा जाता है। तो अरिहंत भगवान, अरिहंत देव और सिद्ध देव, इन दोनों को ये देव हैं। और गुरु कितने हैं? तीन हैं। आचार्य महाराज जी, उपाध्याय जी एवं साधु महाराज जी, यह तीन गुरु हैं। तो आगे प्रश्न आता है कि जो अरिहंतम भगवान हैं, सिद्ध भगवान हैं, आचार्य जी हैं, उपाध्याय जी हैं, साधु जी हैं, इनके रंग कौन कौन से हैं, किन रंगों से हम इनको पहचानते हैं? तो इसका उत्तर ये है कि जो अरिहंत भगवान हैं उनका सफ़ेद रंग है। अरिहंत भगवान का कौन सा रंग है? सफ़ेद रंग है। नवकार मंत्र में अरिहंतों का रंग, जो अरिहंत भगवान हैं, अरिहंत देव हैं, उनका रंग सफ़ेद माना जाता है, वाइट माना जाता है। वाइट रंग से उनकी पहचान होती है। वह रंग वाइट क्यों है? हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि अरिहंत भगवान को सफ़ेद रंग से क्यों जाना गया? क्योंकि जो अरिहंत भगवान हैं वो प्योरिटी, वीतरागता का प्रतीक हैं, प्योरिटी की निशानी है अरिहंत भगवान। प्योरिटी कैसे? तो कहते हैं कि जो अरिहंत भगवान हैं उनके अंदर की जो ग्रंथियां हैं, जैसे राग द्वेष की ग्रंथियां, कषायों की ग्रंथियां खत्म हो चुकी हैं। राग किसे कहते हैं? जब हमें किसी चीज़ के प्रति बहुत प्यार होता है, वो हमें ऐसा लगता है कि ये चीज़ हमसे अलग ना हो, हमें किसी भी या इंसान के प्रति बहुत प्यार होता है तो उसे कहते हैं राग। द्वेष क्या होता है? हमें नफरत होती है किसी चीज़ से, कोई चीज़ों से या इंसान से कि ये तो मैं देख भी नहीं सकता इसको, ये मेरे सामने भी ना आए, उसे कहते हैं द्वेष। जिस जीव में राग द्वेष की ग्रंथियां, जो गंदी ये ग्रंथियां मतलब होता है कि इकट्ठी हुई पड़ी हैं चीज़ें, राग बहुत ज़्यादा है, द्वेष बहुत ज़्यादा है, जिस जीव में यह राग द्वेष की ग्रंथियां खत्म हो चुकी हैं, कषाय मतलब चार कषाय कहे गए शास्त्रों में, क्रोध, मान, माया, लोभ, ये नाम अक्सर आपने सुने होंगे। आगे हम जब कषायों के बारे में जानेंगे तो इसको डिटेल से समझेंगे। अभी आपने यही याद रखना है कि वीतरागता, प्योरिटी के साइन क्यों हैं अरिहंत भगवान? क्योंकि उन्होंने अपने राग द्वेष की ग्रंथियों को क्षीण कर लिया है, समाप्त कर दिया है और उनके कषाय क्षीण हो चुके हैं। इसीलिए वीतराग भगवान जो है उनका रंग सफेद माना जाता है। अगला आता है सिद्ध भगवान, सिद्ध देव। सिद्ध भगवान का रंग कौन सा माना गया? लाल रंग, रेड कलर माना गया, जो फुलफिलनेस का प्रतीक है। पूर्णता, परिपूर्ण, सब कुछ जहाँ पर समाप्त हो जाता है, कुछ भी शेष ही नहीं रहता। सिद्ध गति मतलब मोक्ष गति, सब कुछ प्राप्त हो गया, तो उसे कहते हैं फुलफिलनेस। ऐसे सिद्ध भगवान को लाल रंग दिया गया। उनकी आत्मा जो है ना वहाँ पे सुख है ना दुख है, ऐसा स्वर्ग, ऐसा क्षमा करिएगा स्वर्ग नहीं, ऐसा मुक्ति का स्थल मोक्ष मिल जाना जहाँ पर ना सुख है ना दुख है, इसलिए उन्हें क्या कहा गया? फुलफिलनेस, परिपूर्ण हो चुके हैं वो। सिद्धों का रंग इसलिए रेड माना गया। अगला चलते हैं, अगले हैं आचार्य महाराज जी। उन्हें किस रंग से पहचाना गया? येलो कलर से जाना गया। अरिहंत भगवान का वाइट, सिद्ध भगवान का रेड एंड येलो आचार्य महाराज जी का। वह आचार्य आचार का पालन करते हैं, इसलिए उन्हें आचार्य कहते हैं। आचार मतलब जो भगवान ने हमें आज्ञा दी कि साधु महाराज जी को ऐसा होना चाहिए, साध्वी जी को ऐसा आचरण करना चाहिए, जो आचार का पालन करते हैं उन्हें आचार्य कहते हैं। और अब खुद भी करते हैं और दूसरों से भी करवाते हैं। तो आचार्य क्या होते हैं? वो बिल्कुल गोल्ड की तरह प्योर होते हैं। जैसे सोना, सोने का रंग कैसा होता है? शाइन करता है ना, चमकीला होता है, तो पीला भी होता है, वह चमकदार होता है। अच्छा, जो सोने के समान शुद्ध रहकर समाज में भी रहते हैं, खुद भी चमकते हैं और औरों को भी चमकाते हैं, इसीलिए आचार्य महाराज जी को पीले रंग से जाना जाता है। आगे हम लेते हैं उपाध्याय जी को। चौथा उपाध्याय जी का रंग कौन सा है? ग्रीन, हरा रंग माना गया। तो हरा क्यों कहा? क्योंकि जो ग्रीन कलर है वो ग्रीननेस, हरियाली का प्रतीक है। जैसे एक माली जब फसल बोता है, बाग में काम करता है, तो वो किस तरह अपने बगीचे की देखभाल करता है ना, पौधे, फल फूल, इधर उधर जाना, अच्छे से ध्यान रखना। इसी तरह उपाध्याय जी भी जो होते हैं ना, वो ज्ञान रूपी शिक्षा प्रदान करते हैं और ज्ञान ज्ञान की जो मतलब एक एग्जाम्पल है कि ज्ञान रूपी कैंची से हमारे दुर्गुणों को काट देते हैं, जो हमारे अंदर गलतियाँ हैं, जो हमारे अंदर अज्ञान भरा पड़ा है, उसे किससे काटते हैं? ज्ञान रूपी कैंची से वो काट देते हैं। तो उन्हें हरा रंग हरियाली के लिए, ग्रीननेस के लिए उनको साइन दिया गया। हमें सुपथ पर चलने की प्रेरणा देते हैं, अच्छी राह दिखाते हैं उपाध्याय जी। आगे लास्ट है साधु महाराज जी। उन्हें कौन सा रंग से जाना जाता है? ब्लैक कलर से जाना जाता है। काला रंग जो है वो न्याय का प्रतीक है। जैसे हम कोर्ट में देखते हैं ना, काले रंग के जो वकील हैं उन्होंने भी ब्लैक कलर का कोट पहना होता है। तराजू होता है ना वहाँ पे एक ब्लैक रंग का होता है और उस पे तराजू पे जो एक जैसे लेडी है वो तराजू पकड़ के खड़ी है तो उसकी आंखों पे भी कौन से रंग की पट्टी होती है? ब्लैक कलर की पट्टी होती है। तो इसी प्रकार से वो कभी भी अन्याय नहीं होने देते, भेदभाव नहीं करते। साधु महाराज जी किसी के साथ अन्याय नहीं होने देते, किसी के साथ भेदभाव नहीं करते। जो आता है उन्हें सबको अच्छे से ज्ञान सिखाते हैं, पढ़ाते हैं। इसी तरह साधु भी किसी के प्रति ना राग द्वेष रखते हैं और हर किसी को एक समान समझते हैं, तो इसलिए उन्हें ब्लैक कलर से जाना जाता है।